बात कर लेते हैं दूसरी खबर की जहां चेहरे पर पीड़ा के बाओ हैं एडियां फटी हुई हैं धखान भी महसूस हो रही है लेकिन फिर भी किसानों को हौसला बुलंद है किसानों का विशाल काफिला अपनी मांगो को लेकर लॉंग मार्च मिका रहा है माच का आयोजन माक्स वादी कमेनिस पार्टी ने किया है किसानों के साथ इसमें असंगठित कामगार और जंजाते समुदाय के सिर्थी शामिल है किसानों की मांगो की एक लंबी फैन रिस्ट है जिसमें प्याज पर 600 रुपे पिती क्विंटल की सबसिडी की मांग भी शामिल है कई किसान चंजाते समुदाय से हैं और भूमी अधिकारों की मांग कर रहे है किसानों की मांगो में 12 घंटे विजली आपोर्ती और करशी रिंग की माफी भी शामिल है किसानों का माच नासिक के जिंडोरी से शुरू हुआ बुदवार को मुख्यमंत्री ने किसानों को मुंबई आकर बाचीत करने का नियोता दिया है लेकिन किसानों ने मांग ठुक रहा दिथी हाला कि बाद में महराश्ट सरकार के दो मंत्री किसानों से बाचीत के लिए ठाने आये और उनको मुंबई आकर मुख्यमंत्री और जिप्टी मुख्यमंत्री से बाचीत करने का नियोता दिया प्याच के दाम लगातार बढ़ रहे हैं जिसके लिए अब किसानों ने महराश्ट में एक लंबा लॉंग मार्च निकाला है आपको बता दे किसान ने अपनी मांगों को लेकर यहाँ पर लॉंग मार्च निकाला है नासिक से लेकर मुंबई तक यह लॉंग मार्च निकाला जा रहा है प्याज पर 600 रुपर प्रती सबस्टिट्री देने की मांग की जा रही है 2000 की न्यूंतम मूल पर ये प्याद बेची जा रहे दिन में लगातार 12 घंटे बिजली मुहिया कराई जाए ये भी किसानों की मांग है और तस्वीरे भी आप देख सकते हैं लॉंग माच की तस्वीरे हैं लगातार पैदल चल कर किसान यहां पर अपनी बात कहते हुए नजर आ रहे हैं सबसीडी को लेकर किसानों की मांगे किसानों को मुख्यमंत्री माराश की मुख्यमंत्री ने नौता भी दिया था जिस पर बात करने का आश्वासन दिया गया है